हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। तो मैं लेके आ चुका हूं आज एक नया वीडियो, कुछ नया टॉपिक। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल का होने वाला है, तो आप इस वीडियो को कर देना लाइक, और आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने के बाद में आपको ये घंटी दिखाई दे रही है, इस घंटी को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि मैं कोई भी नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ वो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आए। तो आज के इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि अपना myntra एप्लीकेशन है उसके अंदर कैमरे से कैसे सर्च कर सकते हैं कैमरे, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखना शुरू से लेकर लास्ट तक, तभी आपको समझ में आएगा कि कैसे कैमरे से सर्च करते हैं। जो अब आपको कुछ नहीं करना, आपके फ़ोन के अंदर जहाँ कहीं भी myntra एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना। अपने फ़ोन की स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार ढूंढ लेना, जहाँ कहीं भी होगा आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद में आप उसे ओपन कर लेना। तो मेरे फ़ोन में ये रहा myntra एप्लीकेशन, तो मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद में गाइस जब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है अब आगे मैं बताता हूँ। अब आपको यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा ऊपर, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में गाइस ये थोड़ा मेरे नेटवर्क प्रॉब्लम है इसीलिए स्लो चल रहा है, आपके वहाँ नेटवर्क फास्ट होगा तो फास्ट चलेगा। फिर बाद में अब अपन को कैमरे से कैसे सर्च करना है, अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा क्लिक ए फोटो, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आ गए गाइस आपको अपनी परमिशन को अलाउ कर देना है। परमिशन को आप अलाउ, मैं अलाउ करता हूँ, ठीक है गाइज। गाइस परमिशन अलाउ करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ये देख सकते हो अपना कैमरा ओपन हो चुका है। ये देखो फोन का कैमरा अभी ओपन हो चुका है। अब गाइस आपको जो टेक्स्ट लिखा होगा उसकी फोटो लेनी है, फिर बाद में आपको वो चीज़ सर्च करनी है। आप कुछ इस प्रकार सर्च कर सकते हो। I hope आपने हमारे इस वीडियो को पूरा देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे myntra एप्लीकेशन के ऊपर कैमरे से कैसे सर्च कर सकते हैं। समझ में आ गया तो इस वीडियो को कर देना लाइक, और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। बाकी मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, अपना ख्याल रखना, धन्यवाद।